अभिमान, मृत्यु भय और अत्याचार का कोढ़ उभरता है तो मनुष्य कैसा दिखाई देता है?
तुम बैठो तो बहना।
जो अपने घर में देवकी जैसी बहन को बैठने का स्थान न दे पाया, वो मेरा क्या मान करेगा?
बहना, देवकी और वसुदेव आज भी मेरे लिए अति प्रिय हैं। मेरी लड़ाई तो ब्रह्मा से है, मेरी लड़ाई तो एक भविष्यवाणी से है। मुझे ये अच्छा थोड़ा ही लगता है कि मेरा परम मित्र वसुदेव कारागार में है। मैं तो ये सोचकर रात को सो भी नहीं पाता कि मेरी लाडली देवकी बंदी गृह में है। परंतु मैं क्या करूं? तुम ही जाकर उन्हें समझाओ कि अब भी मैं उन दोनों को उतना ही प्रेम करता हूं। उनके आठों बच्चों की हत्या करने के बाद स्वयं मैं उन्हें इस राजभवन में ले आऊंगा।
लेकिन भविष्यवाणी तो आठवें पुत्र के लिए है, तो आप आठों बच्चों की हत्या क्यों करना चाहते हैं?
यही तो कठिनाई है रोहिणी कि यह निर्णय कैसे लिया जाए कि पहला पुत्र कौन सा है।
इसमें कठिनाई क्या है Mathura नरेश? क्या आपको आठ तक सीधी गिनती नहीं आती?
गिनती तो आती है रोहिणी, परंतु प्रश्न तो यह है कि गिनना कहां से आरंभ करूं। यह सोचो कि एक चक्र में किसी ने आठ बिंदु डाल दिए हैं और जब वो बिंदु डाले जा रहे थे उस समय मैं वहां था नहीं, इसलिए मैं ये कैसे जानूं कि पहला बिंदु कौन सा है और आठवां बिंदु कौन सा। अपने जीवन की रक्षा करना मेरा कर्तव्य भी है और धर्म भी। इसके अतिरिक्त और मैं कर भी क्या सकता हूं। रोहिणी, तुम वहां जाकर उनको ढाढ़स बंधाओ, क्योंकि मुझे समाचार मिल चुका है कि देवकी गर्भ से है।
मैं भी कितनी अभागन हूँ कि माँ बनने की खुशी भी प्रकट नहीं कर सकती।
क्योंकि मैं जानती हूँ कि मेरा आने वाला बालक अपने भाग्य में जन्म से ही मृत्यु लिखवा कर लाया है।
भगवान पर भरोसा रखो देवकी, वो क्या सोचता है, क्या करता है, ये तो वही जाने। मनुष्य तो विवश होता है, परंतु यदि कारागृह हमारे वर्तमान का यथार्थ है तो यह भी निश्चित है देवी कि हमारा आठवां पुत्र हमारे भविष्य का यथार्थ होगा। उस आठवें पुत्र की प्रतीक्षा में जीना सीखो देवकी, क्योंकि वो ही हमारा कर्म भी है, धर्म भी और तपस्या भी। जब वो आएगा, जब वो आएगा तो इस संसार को कंस के अत्याचारों से मुक्ति दिलाएगा। तुम तुम धन्य हो देवी कि तुम्हें उस बालक की मां बनने का सौभाग्य प्राप्त होगा, और धन्य है ये कारागृह जो उसकी जन्मभूमि कहलाएगा।
वसुदेव ठीक कहते हैं देवकी, हम तीनों ही का जीवन मात्र प्रतीक्षा है पुत्री, मात्र प्रतीक्षा। उस महामानव की प्रतीक्षा करो कि यह सारा भूमंडल उसकी प्रतीक्षा कर रहा है, क्योंकि कंस की शक्ति को ललकारना आज के किसी महायोद्धा के वश में नहीं है पुत्री।
यदि आठवां पुत्र ही उसका काल है तो फिर सात निरपराधियों की हत्या क्यों?
ऐसे ही तो पाप का घड़ा भरता है देवकी। शांत हो जाओ देवकी, शांत हो जाओ।